गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम शंकु की ऊंचाई, शंकु की आधार की त्रिज्या, शंकु की तिर्यक ऊंचाई, शंकु का आयतन, शंकु का वक्र पृष्ठ और आधार का क्षेत्रफल, इनके बारे में जानेंगे। तो शंकु क्या होता है? देखिए, तो इस प्रकार के जो आकृति आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे? शंकु। यानी इसमें शंकु में यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई है इसको बोलते हैं ऊंचाई। ये आधार की त्रिज्या और यहाँ पर जो लाइन गया है इसको बोलते हैं तिर्यक ऊंचाई, यानी slant height of the cone. ये बेस और बेस का जो क्षेत्रफल देखिए, ये वृत्त आकार के होने के कारण ये वृत्ताकार है। और यहाँ पर जो आकृति बनता है एक्चुअल में कोण में, देखिए इस टाइप का अगर हम एक पेपर ले लें, कटिंग करें और इतना पार्ट काट के निकाल दें और इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दे, तो इस प्रकार की आकृति कोण कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं इसके क्या-क्या मुख्य सूत्र है। तो सबसे पहला शंकु की ऊंचाई। ऊंचाई इसको, इस लाइन को हम बोलेंगे ऊंचाई। दूसरा जो है शंकु की आधार की त्रिज्या, तो इसके जो केंद्र है, केंद्र से परिधि तक की जो दूरी है इसको हम बोलेंगे आधार की त्रिज्या। तीसरा जो है स्लैंट हाइट यानी तिर्यक ऊंचाई, ये जो तिरछा जो ऊंचाई दिख रहा है इसको बोलेंगे हम तिर्यक ऊंचाई। फिर आता है आधार का क्षेत्रफल। चूँकि आधार वृत्त आकार के होने के कारण इसको हम बोल सकते हैं वृत्त होने के कारण इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, यानी वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, इसलिए आधार का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. अब चलते हैं इसका जो वक्र पृष्ठ है, इस वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, मतलब ये जो साइड का जो क्षेत्रफल है, इस ये जो क्षेत्रफल है, इस क्षेत्रफल को हम निकालेंगे तो पाई आर एल होता है। पाई बाईस बटे सात आर त्रिज्या और एल जो है तिर्यक ऊंचाई है। अब यदि शंकु का आयतन ज्ञात करेंगे तो शंकु का आयतन क्या होगा, one by three pi r square h. R त्रिज्या है और एच ऊंचाई है। और ये जो देखिए आयतन है, बेलन के आयतन का एक तिहाई है, क्योंकि बेलन का आयतन का सूत्र क्या था, पाई आर स्क्वायर एच, तो यहाँ पर पाई आर स्क्वायर एच के जगह one by three pi r square h है।
अब शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बोलने से एक तो आपका यहाँ पर वक्र पृष्ठ है और दूसरा क्या है, वृत्ताकार पृष्ठ है। वृत्ताकार माने आधार का क्षेत्रफल। तो दोनों पृष्ठ मिला करके शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस शंकु का आधार का क्षेत्रफल होगी। अब यहाँ पर वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पाई आर एल और ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. अगर हम यहाँ पर पाई आर कॉमन लेंगे तो एल प्लस आर हो जाएगी। अब यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई अगर निकालना है, तिर्यक ऊंचाई लेटरल सरफेस की जो तिर्यक ऊंचाई है उसको निकालना है, मतलब एल निकालना है। देखिए तो समकोण त्रिभुज, ये एक समकोण त्रिभुज बनता है, तो ये समकोण त्रिभुज में ये नब्बे अंश है, ये एच है, ये आर है, ये एल है, यानी क्या हो जाएगा L square is equal to R square plus H square. तो एल बराबर क्या हो जाएगा, वर्गमूल R square plus H square. तो ये सूत्र से हम स्लैंट हाइट निकाल सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर जो पृष्ठ है, देखिए ये जो पृष्ठ है हम बात किए थे वृत्ताकार पृष्ठ है, और इससे जो बनेगा ये वक्राकार पृष्ठ है। इसको अगर तिर्यक ऊंचाई किसी उसी बुक में आपको एल दिया होगा, कहीं पर एस दिया होगा, तो पाई आर स्क्वायर और पाई आर एल या पाई आर एस, इन दोनों का योग के बराबर होगी। अभी अभी हमने बात किया था कि जो बेलन है, बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, और जो यहाँ पर कोण बन रहा है इसका आयतन का सूत्र है one by three pi R square H, यानी एक तिहाई है, तीन भाग का एक भाग है। चलिए अब हम प्रश्न करते हैं, प्रश्न को देखते हैं एक एक करके कि यहाँ पर पहला प्रश्न, एक लंबवृत्तीय शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी ऊंचाई 10 सेंटीमीटर तथा आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है। तो क्या क्या गिवन है यहाँ पर? तिर्यक ऊंचाई दिया है, ऊंचाई दिया है, तो ऊंचाई से हम तिर्यक ऊंचाई निकाल सकते हैं। यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई कर लीजिए, प्रश्न में एक्चुअल में तिर्यक ऊंचाई था, यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई अगर आप टेक्स्ट बुक में देखेंगे तो वो तिर्यक ऊंचाई है। तो स्लैंट हाइट, अगर स्लैंट हाइट है, स्लैंट हाइट 10 सेंटीमीटर हो और आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर हो, तो दिया क्या है, दिया है आधार की त्रिज्या, शंकु की आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या, रेडियस ऑफ बेस किससे डिनोट करेंगे? आर से। आर कितना है? सात सेंटीमीटर है। और स्लैंट हाइट दिया है, स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट को हम एल से डिनोट करते हैं, ये एल दिया है। एल का वैल्यू कितना दिया है? दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर। तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई। अगर तिर्यक ऊंचाई नहीं दिया रहता तो पाइथागोरस थ्योरम से हम तिर्यक ऊंचाई निकाल लेते। तो तिर्यक ऊंचाई एल का वैल्यू इतना हो गया। अपने को क्या निकालना है? शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो शंकु का, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है? Pi R L. Curve surface area, curved surface area, surface area of cone, area of cone pi R L. तो पाई आर एल, पाई का वैल्यू बाईस बटे सात, आर का वैल्यू सात और एल का वैल्यू यहाँ पर दस है। तो सात सात से कट गया, तो क्या बचा? बाईस और दस, बाईस बचा और दस बचा, और दोनों को गुना करेंगे दो सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही इसका आंसर हो। अगला प्रश्न है, यदि किसी शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 77 पाई वर्ग सेंटीमीटर है तथा उसके आधार का व्यास 14 सेंटीमीटर हो तो उस शंकु का ऊंचाई ज्ञात कीजिए। If the area of the curve surface area of a cone is 77 pi square centimetre and the diameter of the base is 14 centimetre, then find the height of the cone. मतलब यहाँ पर देखिए इस कोण का क्या क्या दिया है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया है और क्या दिया है, उसका आधार का व्यास दिया है। क्या दिया है? डायमीटर, डायमीटर दिया है। तो डायमीटर गिवन क्या है? गिवन है डायमीटर ऑफ बेस, आधार का व्यास दिया है, आधार का व्यास दिया है। तो आधार का व्यास यहाँ पर कितना दिया है, टू आर, टू आर का वैल्यू दिया है चौदह सेंटीमीटर। तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, सात सेंटीमीटर, उसका आधा कर देंगे, टू जाके डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा। साथ में क्या दिया है, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया है, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कर्व सरफेस एरिया कोण दिया है, कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ कोण दिया है, एरिया ऑफ कोण। तो कर्व सरफेस एरिया कितना है, फार्मूला पाई आर एल, और इसका वैल्यू दिया है सेवेंटी सेवन पाई। तो इसे अगर हम एल निकालेंगे तो एल तो पाई एल आर का वैल्यू कितना दिया है सात into L is equal to seventy seven pi. तो L is equal to seventy seven pi upon seven pi, pi pi cut गया, सेवन इलेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, यानी एल का वैल्यू क्या हो जाएगी ग्यारह सेंटीमीटर। तो एल का वैल्यू यहाँ पर ग्यारह सेंटीमीटर मिल गया। अब यहाँ पर देखिए राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, एच निकालना है तो पाइथागोरस थ्योरम से नाउ अब क्या है, अब क्या हो जाएगा L square is equal to H square plus R square, यानी ग्यारह का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा H square plus R square बोलने से कितना हो जाएगा सेवन का स्क्वायर। तो एच स्क्वायर इसलिए क्या हो जाएगा H square is equal to ग्यारह का वर्क करेंगे एक सौ इक्कीस माइनस सेवन का मतलब फोर्टी नाइन, माइनस करेंगे तो H square is equal to कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। तो एच इज इक्वल टू, इसलिए H is equal to under root seventy two is equal to, इसको क्या लिख सकते हैं छः गुणित छः गुणित दो लिख सकते हैं, तो छः वर्गमूल दो सेंटीमीटर, छः वर्गमूल दो सेंटीमीटर। चाहे तो आप इसको क्या कर सकते हैं छः गुणित वन पॉइंट फोर वन फोर से मल्टीप्लाई करके भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो या गुना करेंगे तो 8.484 सेंटीमीटर भी हो सकता है। तो ये दोनों आंसर सही है। इस सिक्स पॉइंट सिक्स वर्गमूल दो भी रखेंगे, सिक्स अंडर रूट टू रखेंगे तब भी आंसर सही है। या वर्गमूल दो का मान कितना होता है one point four one four, multiply करेंगे तो भी आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न दिया है, यदि शंकु का तिर्यक ऊंचाई 21 सेंटीमीटर तथा आधार का व्यास 14 सेंटीमीटर हो तो उनके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और साथ में जो वृत्ताकार पृष्ठ है यानी आधार का जो क्षेत्रफल है, दोनों का योग अपने को प्राप्त करना है। तो देखिए क्या क्या दिया है, दिया है आधार का व्यास दिया है, दिया है आधार का व्यास, आधार का व्यास, आधार का व्यास, डायमीटर ऑफ बेस कितना है, two R, two R is equal to दिया है चौदह सेंटीमीटर। तो आर इज इक्वल टू कितना होगा, चौदह बटे दो यानी सात सेंटीमीटर हो जाएगा। और स्लेंट हाइट दिया है, स्लेंट हाइट, स्लेंट हाइट यानी एल, तिर्यक ऊंचाई भी दिया है, तिर्यक ऊंचाई एल का वैल्यू कितना दिया है, 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर। तो total surface area of cone, formula है total surface area of cone, surface area of cone यानी शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। संपूर्ण पृष्ठ बोलने से यहाँ पर क्या हो जाएगा, संपूर्ण पृष्ठ दोनों पृष्ठ मिलाकर है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इसका सूत्र क्या है कि वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस आधार का क्षेत्रफल। तो जब आ, फाइनल फार्मूला क्या आता है, pi R R plus L, क्योंकि pi R square plus pi R L होता है, तो पाई आर कॉमन हो जाएगा। पाई यहाँ पर बाईस बटे सात है, आर का वैल्यू सात है, आर का वैल्यू फिर से सात है, एल का वैल्यू कितना है, इक्कीस है। सात सात से कट गया, यानी क्या बचा बाईस और इक्कीस और सात कितना हुआ अट्ठाईस। तो अट्ठाईस दो, आठ दो ने सोलह, इसको आप अट्ठाईस दो ने छप्पन और छप छप्पन ऐड करेंगे, छः पाँच छः ग्यारह, छः सौ सोलह, यानी कितना हो जाएगा छः सौ सोलह, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। अब 22 और 28 का गुना किए तो 22 और 28 का गुना करेंगे तो 616 वर्ग सेंटीमीटर इसका उत्तर होगी। अगला प्रश्न देखते हैं जो कि जोकर के टोपी से संबंधित है। तो जोकर का टोपी जो है शंकु आकार का होता है, तो इसी से प्रश्न है। देखिए, यदि जोकर का शंक्वाकार टोपी की आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 24 सेंटीमीटर हो तो ऐसे 10 टोपी बनाने के लिए लगने वाला शीट का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। If the radius of the base of the conical cap of the joker is 7 centimetre and the height is 24 centimetre, then find the area of the sheet required to make 10 such caps. Sheet S H double E T कर दिए शीट, इतना शीट की कितने शीट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अपने को यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या क्या दिया है, ये जो आधार की त्रिज्या दिया है और ऊंचाई दिया है, तो क्या दिया है। अब यहाँ पर एल स्क्वायर देखिए क्या गिवन है, गिवन है आर का वैल्यू दिया है, आर का वैल्यू सेवन, एच का वैल्यू ट्वेंटी फोर, तो एल का वैल्यू हम निकाल सकते हैं क्योंकि आपको बनाने के लिए केवल कौन सा सरफेस निकालना है, कर्व सरफेस एरिया। तो कर्व सरफेस एरिया के लिए एल लगता है, तो एल इज इक्वल टू क्या होता है formula, under root of slant height. Slant height या तिर्यक ऊंचाई जो होता है, स्लैंट हाइट यानी तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई का सूत्र होता है तिर्यक ऊंचाई L is equal to under root of H square plus R square. तो एच यहाँ पर कितना है, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर बोलने से twenty four into twenty four करेंगे, twenty four into twenty four करेंगे तो ये आ जाएगा आपको फाइव सेवेंटी सिक्स, यानी ये आ जाएगा five seventy six plus फोर्टी नाइन। दोनों को ऐड करेंगे, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? सिक्स ट्वेंटी फाइव। अब सिक्स ट्वेंटी फाइव को आप क्या लिख सकते हैं? Under root of five into five into five into five, ऐसे करके आप निकाल सकते हैं। या फिर आपको भाग विधि से आता है तो उसको निकाल लेंगे, जैसे भी निकालना होता है। जैसे जैसे सिक्स ट्वेंटी फाइव को आप फाइव से डिवाइड किए तो वन ट्वेंटी फाइव आया, फिर फाइव से डिवाइड किए ट्वेंटी फाइव आया, फिर फाइव से डिवाइड किए फाइव आया। मतलब इसका गुणनखंड में five into five into five into five, तो ये दो बार के लिए एक बार, ये दो बार के लिए एक बार, यानी L is equal to five into five, यानी एल का वैल्यू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो इसमें तिर्यक ऊंचाई जो है वो कितना हो गया? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो गया तो एक टोपी बनाने में लगने वाला शीट का क्षेत्रफल, एक टोपी बनाने में बनाने में लगने वाले लगने वाले शीट का क्षेत्रफल, शीट का क्षेत्रफल किसके बराबर हो जाएगा? इसका जो एरिया होगा क्या हो जाएगा? Curve surface area is equal to क्या हो जाएगा? Curved surface area, curved surface area of cone, area of cone, यानी शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पाई आर एल। आपको कितना टोपी बनाना है? दस टोपी। तो दस टोपी बनाने में, दस टोपी बनाने में, बनाने में लगने वाले शीट का क्षेत्रफल, लगने वाले शीट, लगने वाले शीट का क्षेत्रफल, शीट का क्षेत्रफल। तो एक टोपी बनाने के लिए उसका वक्र पृष्ठ के बराबर लगता है, यानी दस टोपी के लिए दस गुणित पाई आर एल। तो यहाँ पर दस, पाई का वैल्यू बाईस बटे सात, आर का वैल्यू सात है और एल का वैल्यू अभी अभी निकाले ट्वेंटी फाइव, सात सात से कट गया तो बाईस गुणित दस, दस कितना हो गया? दो सौ बीस गुणित पच्चीस गुना करेंगे शून्य, पच्चीस दूने पचास बचा पाँच, पच्चीस दूने पचास और पाँच कितना हो जाएगा? पचपन। तो ये हो जाएगा पचपन हो जाएगा इतना सेंटीमीटर स्क्वायर। तो मतलब इतना कपड़ा आपको ज़रूरत होगी दस टोपी बनाने के लिए।
चलिए अगला प्रश्न है, आप इस प्रकार का शीट देखे होंगे, तो यहाँ पर इस प्रकार का तंबू जो बनता है ये भी कोण आकृति का है। इसी कोण आकृति का हम क्षेत्रफल से संबंधित प्रश्न को जानेंगे। प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। एक शंकाकार तंबू की ऊंचाई पाँच मीटर तथा आधार की त्रिज्या बारह मीटर हो तो उसकी तिर्यक ऊंचाई तथा तंबू को बनाने में लगने वाले तिरपाल यानी कैनवास का लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। यदि उसका मूल्य सत्तर रुपये प्रति वर्ग मीटर हो, मतलब जो कपड़ा है वो सत्तर रुपये प्रति वर्ग मीटर आ, का रेट से मिल रहा है। आपको क्या करना है कि कितना कपड़ा लगेगा, तो कितना कपड़ा लगेगा मतलब आपको उसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तंबू का वक्र पृष्ठ का यहाँ पर जो शंकु आकार का बन रहा है, इस शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या गिवन है। सबसे पहले गिवन क्या है, गिवन गिवन यहाँ पर एच दिया है, यानी तंबू का ऊंचाई एच दिया है, H is equal to five metre, five metre. आधार की त्रिज्या यानी R, R is equal to कितना दिया है, ट्वेल्व मीटर। तो वक्र पृष्ठ निकालने के लिए क्या चाहिए, पाई आर एल, एल नहीं मालूम तो एल का सूत्र क्या होता है, तिर्यक ऊंचाई का सूत्र होता है, इसलिए L is equal to under root of H square plus R square, यानी L is equal to under root of H बोलने से यहाँ पर फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर, यानी एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस और बारह का स्क्वायर बोलने से बारह बारह एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस और पच्चीस को जोड़ेंगे यानी कितना हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, और वन सिक्सटी नाइन तेरह गुणा तेरह कितना होता है वन सिक्सटी नाइन, इसलिए एल इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं थर्टीन इंटू थर्टीन और थर्टीन का जोड़ी बन रहा है, यानी एल का वैल्यू कितना हो जाएगा थर्टीन मीटर। यानी इसकी जो तिर्यक ऊंचाई होगी, यहाँ से यहाँ तक जो तिर्यक ऊंचाई होगी वो थर्टीन मीटर है, ये आपका फाइव मीटर है और यहाँ से यहाँ तक ये कितना मीटर है, बारह मीटर है। ठीक, अब इसकी वक्र पृष्ठ निकालना है, तंबू में लगने वाला तिरपाल कितना लगेगा। अब तंबू में तंबू में लगने वाला तिरपल, लगने वाला तिरपल, तो लगने वाला जो तिरपल है, लगने वाला तिरपल कितना हो जाएगा? लगने वाला तिरपल तंबू के वक्र पृष्ठ के बराबर होगा या शंकु के वक्र पृष्ठ के बराबर होगा, शंकु के वक्र पृष्ठ के बराबर होगा। तो शंकु का वक्र पृष्ठ क्या होता है formula? Pi R L, pi R L आप रखेंगे तो पाई आर एल रखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर पाई आर एल हो जाएगा, ठीक। अब तिरपल की लागत, तिरपल की लागत, तिरपल की लागत, तिरपल की लागत, तो लागत में क्या हो जाएगा, कितना पैसा लगेगा, तो इसका दर माने इसका रेट प्लस एरिया, क्षेत्रफल, कितना क्षेत्रफल है उसको ये करेंगे, रेट और दोनों का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, टोटल कॉस्ट। तो टोटल कॉस्ट निकालने के लिए आप क्या किए, उसका रेट, रेट कितना है, यहाँ पर रेट आपका दिया है, कितना रेट था, सत्तर रुपया, तो सत्तर रुपया, और क्षेत्रफल क्या है, पाई आर एल, तो ये हो जाएगा सत्तर पाई यानी बाईस बटे सात, आर यहाँ पर आपका आर कितना था, बारह मीटर, बारह मीटर, और एल, एल यहाँ पर कितना है, तिर्यक ऊंचाई आपने निकाला तेरह मीटर, तो बारह और ये तेरह, तो यहाँ पर देखिए सात कट जाएगा दस बार, यानी कितना होगा दस गुणित बाईस गुणित बारह गुणित तेरह, तो सबका गुणा करेंगे, ये हो जाएगा आपका दो सौ बीस और इसमें बारह, तीन बारह छत्तीस बचा तीन, बारह एकम बारह, बारह और तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन, यानी एक सौ चौवालीस और तेरह है ना, एक सौ छप्पन। इन दोनों को जब गुना करेंगे तो गुना करके देख लीजिए, गुना गुना जो हो जाएगा, ये गुना आ जाएगा चौंतीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये। इसको गुना करेंगे तीन सौ बीस रुपये, यही इसका आंसर हो जाएगा। यानी जब आप दर निकालेंगे, उसका क्षेत्रफल निकालेंगे, क्षेत्रफल के साथ दर का गुना कर देंगे तो टोटल कॉस्ट आपका निकल जाएगा।
अगला प्रश्न दिया है, उस शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए जिसके आधार का क्षेत्रफल 300 वर्ग सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है। यानी ये आधार का क्षेत्रफल, ये वाला क्षेत्रफल दिया है। तो क्या दिया है? दिया है शंकु का आधार का क्षेत्रफल, शंकु का आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल यानी pi r square is equal to दिया है 300 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है। Area of base, area of base ये दिया है। और क्या दिया है? ऊंचाई, ये ऊंचाई यहाँ से लेकर यहाँ तक ऊंचाई, ये ऊंचाई ये केंद्र है तो ऊंचाई भी दिया है। ऊंचाई एच इज इक्वल टू दिया है 15 सेंटीमीटर, यानी हाइट दिया है। क्या निकालना है? आयतन यानी वॉल्यूम ऑफ कोन। तो वॉल्यूम ऑफ कोन निकालना है, वॉल्यूम ऑफ कोन यानी शंकु का आयतन निकालना है। तो शंकु का आयतन का जो सूत्र होता है one by three pi r square h. और देखिए यहाँ पर अगर थोड़ा सा ब्रैकेट लगा दे तो पाई आर स्क्वायर का वैल्यू दिया है तो वन बाई थ्री और पाई आर स्क्वायर का वैल्यू दिया है तीन सौ और दिया है पंद्रह, तो तीन एकम तीन, तीन पंचे पंद्रह और पंद्रह मतलब यहाँ पर तीन सौ और बचा पाँच, यानी दोनों का गुना करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। सॉरी, क्या निकालना है? आयतन निकालना है, तो ये क्यूब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए आर का घात दो और एच का घात एक, मतलब आर भी लंबाई से संबंधित है, एच भी लंबाई से संबंधित है, इसलिए सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, यानी 1500 घन सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगी। अगला प्रश्न है, देखिए उस शंकु का ऊंचाई ज्ञात कीजिए यदि आयतन 550 घन सेंटीमीटर तथा व्यास जो है 10 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो क्या क्या गिवन है देखिए यहाँ पर गिवन क्या है दिया है, गिवन व्यास दिया है, डायमीटर दिया है, डायमीटर यानी टू आर दिया है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा दिया है। टू are का वैल्यू कितना दिया है, दस सेंटीमीटर। तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, दस बटे दो यानी पाँच सेंटीमीटर। Are का वैल्यू यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर है। साथ में क्या दिया है, इसका आयतन दिया है, वॉल्यूम ऑफ कोन, शंकु का आयतन दिया है, शंकु का आयतन। तो शंकु का आयतन देखिए यहाँ पर आयतन का सूत्र क्या होता है, one by three pi R square H, और इसका मान दिया है पाँच सौ पचास सेंटीमीटर क्यूब, ये दिया है। तो वन बाई थ्री पाई यानी बाईस बटे सात, आर स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर इंटू एच बराबर पाँच सौ पचास। ठीक, अब यहाँ पर देखिए पक्षांतर करेंगे तो h is equal to पाँच सौ पचास और तीन जाके गुना हो जाएगा, सात जाके गुना हो जाएगा और बाईस और यहाँ पर आपका पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस जाके यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर आप काटेंगे तो ग्यारह दूने बाईस, पाँच ग्यारह पचपन, एक शून्य लगाएंगे पचास, ये हो जाएगा पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दूने पचास, दो एक कम दो, दो एक कम दो कट गया, यानी क्या बचा, तीन और सात बचा। तो h बराबर तीन गुणित सात, यानी h बराबर कितना हो जाएगा, इक्कीस सेंटीमीटर। यानी इसकी जो ऊंचाई होगी वो कितनी होगी, इक्कीस सेंटीमीटर। अगला प्रश्न देखिए, किसी शंकाकार कप की आधार की परिधि बाईस सेंटीमीटर तथा ऊंचाई छः सेंटीमीटर हो तो इसमें कितना पानी अधिकतम रखा जा सकता है। ठीक है, if the circumference of the base of the conical cup is twenty two centimetre and the height is six centimetre, then how much water can be kept in it. मतलब ये जो कप है देखिए, ये ऊंचाई है, ये त्रिज्या है और ये जो है परिधि है। तो क्या क्या गिवन है, गिवन क्या दिया है, परिधि दिया है और क्या दिया है, ऊंचाई दिया है। दिया है ऊंचाई हाइट एच छः सेंटीमीटर। और दिया है परिधि सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस कितना दिया है यहाँ पर? सरकमफ्रेंस का फार्मूला क्या है? टू पाई आर, और टू पाई आर का वैल्यू दिया है बाईस। टू पाई आर का वैल्यू बाईस, तो टू पाई का वैल्यू बाईस बटे सात into R is equal to क्या हो जाएगा? बाईस। तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? बाईस गुणित सात, पक्षांतर करेंगे तो दो गुणित बाईस, तो बाईस बाईस कट गया, यानी आर का वैल्यू कितना हो जाएगा? सात बटे दो, या बोल सकते हैं तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, आप सात बटे दो आप लिख लिए। अब यहाँ पर अब कप में आ सकने वाले पानी का अधिकतम मात्रा, कप में आ सकने वाले सकने वाले पानी की अधिकतम मात्रा, तो अधिकतम मात्रा किसके बराबर होगी? अधिकतम मात्रा बराबर क्या हो जाएगी? कप का आयतन, कप का आयतन, जितना आयतन होगा, वॉल्यूम होगा, volume of cup, volume of cup, तो कप का वो जो वॉल्यूम है वो किस शेप का है? कोण शेप में है, इसलिए क्या हो जाएगा? One by three pi R square H, यानी क्या हो जाएगा? वन बाई थ्री इंटू बाईस बटे सात, आर कितना है? सात बटे दो, तो सात बटे दो गुणित सात बटे दो कर सकते। तीन दशमलव पाँच को दो बार गुना करें या सात बटे दो जो पहले वैल्यू था उसको रख देंगे, सात बटे दो सात बटे दो, और ऊंचाई यहाँ पर कितना है? छः। तो देखिए तीन एकम तीन, तीन दो ने छः, दो एकम दो, दो एकम दो कट गया, सात एकम सात, सात एकम सात कट गया, ठीक, नीचे बचा दो, दो एकम दो, ग्यारह दो ने बाईस। क्या क्या बचा अपने पास? ग्यारह बचा और क्या बचा? सात, और सात और ग्यारह को अगर हम गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा? सात ग्यारह सतहत्तर घन सेंटीमीटर या सेंटीमीटर क्यूब। यही इसका आंसर होगी, मतलब अधिकतम इतना पानी आ सकता है।
चलिए अगला बेहतरीन प्रश्न है, यदि एक मीटर लंबी धातु के छड़ जो कि बेलनाकार है की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है को पिघलाकर ऐसे कितने शंकु बनाए जा सकते हैं जिनकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर और ऊंचाई दो दशमलव एक सेंटीमीटर है। यानी देखिए यहाँ पर बेलन से इससे हम क्या बना रहे हैं, शंकु बना रहे हैं। तो ऐसे कितने शंकु बनाए जा सकते हैं अगर इसकी लंबाई एक मीटर है और इसकी जो त्रिज्या है वो कितना है, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। एक मीटर यानी कितना है, सौ सेंटीमीटर है। और यहाँ पर जो जिसको बनाना है इसकी त्रिज्या कितनी है, एक सेंटीमीटर है और ऊंचाई कितना है, दो दशमलव एक सेंटीमीटर। तो देखिए क्या क्या दिया है। सबसे पहले दिया है बेलन का लंबाई। तो बेलन का लंबाई जो है एल ले ले या एच ले ले, एल या कैपिटल एच ले ले, जो भी लेना है, इज इक्वल टू कितना दिया, वन मीटर। यानी क्या करेंगे आप, हंड्रेड सेंटीमीटर, क्योंकि बाकी सब देखिए सेंटीमीटर में है, इसलिए वन मीटर को भी हम किसमें बदलेंगे, सेंटीमीटर में बदल लेंगे। ठीक, अब इसकी त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या यानी radius of, radius of cylinder, radius of cylinder R का वैल्यू दिया है, इसको कैपिटल आर ले लीजिए। Capital R is equal to three point five centimetre. अब रेडियस ऑफ कोण दिया है, देखिए रेडियस ऑफ कोण स्मॉल are लीजिए, छोटा चीज बनाना है तो इसको स्मॉल are ले लीजिए, इज इक्वल टू दिए, दिया है यहाँ पर वन सेंटीमीटर। और height of, height of cone H, शंकु का ऊंचाई, शंकु का ऊंचाई कितना है, दो दशमलव एक सेंटीमीटर। यानी यहाँ पर शंकु की त्रिज्या भी लिख लीजिए, शंकु की त्रिज्या।
इतना अपने पास दिया है। अब कितना शंकु बनेगा देखिए, तो दोनों का आयतन क्या होगा, यहाँ पर बराबर होगी। मतलब जितना एन शंकु अगर बनता है तो एन शंकु का आयतन बेलन के आयतन के बराबर होगा। तो अगर शंकुओं की जो संख्या है, तो शंकु की संख्या हम निकालने के लिए शंकु की संख्या, शंकु की संख्या कितने शंकु बनेगा, तो शंकु की संख्या इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बेलन का आयतन जिससे बनाना है, बेलन का आयतन और बटे शंकु का आयतन, ये आप भाग दे देंगे शंकु का आयतन। एक्चुअल में ये शंकु का, एक शंकु का आयतन इंटू शंकु की संख्या बराबर बेलन का आयतन, पक्षांतर करेंगे तो ये आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप ले लें, volume of, volume of cylinder upon volume of cone, volume of cone is equal to number of cone, number of cone कितना कोन बनेगा ये लिख लिए। तो एन मान लीजिए नंबर ऑफ कोन कितना बनेगा एन। अब बेलन का जो आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच और शंकु का आयतन one by three pi r square h. एक में कैपिटल आर लेंगे जो जिससे बनेगा उसको कैपिटल ले लीजिए, और जो बनेगा चूँकि छोटा साइज है तो उसको स्मॉल ले लीजिए। पाई पाई कट गया, तो n is equal to R कितना था, आर यहाँ पर देखिए कितना है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, यानी जो बेलन है वो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर का स्क्वायर। ऊंचाई कितना था, उसका लंबाई सौ सेंटीमीटर है तो सौ कर देंगे, और एक बटे तीन आर कितना है एक सेंटीमीटर का आपको बनाना है, तो एक का स्क्वायर इंटू इंटू क्या हो जाएगा एच, यहाँ पर एच कितना है two point one, two point one. तो देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन दशमलव पाँच स्क्वायर को तीन दशमलव पाँच और यहाँ पर तीन ऊपर चला जाएगा इंटू सौ और टू पॉइंट वन काटेंगे पॉइंट सेवन आ जाएगा, पॉइंट सेवन इससे कटेगा, पाँच सत्ते पैंतीस यानी पाँच बार कटेगा।
ये हो जाएगा पैंतीस और ये जाएगा three point five into five hundred. दोनों को गुना करेंगे तो तीन पंचे पाँच पच्चे पच्चीस, तीन पंचे पंद्रह, दो सत्रह, यानी सत्रह सौ पचास आपका बनेगा, यानी सत्रह सौ पचास कोण बनेगा, शंकु बनेगा, इतना ये हो जाएगा आंसर। तो कॉन्सेप्ट यही है कि बेलन की संख्या, बेलन के जो आयतन है उसको एक शंकु का आयतन से भाग देने पर शंकुओं की संख्या निकल जाएगी। अगला प्रश्न है, एक समकोण त्रिभुज जिसकी भुजाएँ 21 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर तथा 35 सेंटीमीटर है, यदि उसे 28 सेंटीमीटर वाले भुजा को अक्ष मानकर घुमाया जाए तो बनने वाले आकृति का नाम तथा उसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो सिंपल है, अगर एक त्रिभुज को अगर हम घुमाएंगे 28 सेंटीमीटर को, इसको अक्ष मानकर घुमाएंगे तो एक कोण बनेगा, यानी क्या बनेगा, एक शंकु आकृति बनेगा, शंकु आकृति बनेगा, शंकु आकृति बनेगा। कंफर्म है कि शंकु, इसको घुमाएंगे, इसको अक्ष मानेंगे, इसको घुमाएंगे तो इस टाइप का ये क्या बन जाएगा, एक शंकु बन जाएगा। ठीक, तो इस शंकु का अगर देखें तो क्या-क्या चीज़ बन रहा है, यहाँ पर ये जो स्लैंट हाइट है ये हो जाएगा आपका 35, ये 35 सेंटीमीटर, एल का वैल्यू 35, एच का वैल्यू 28, आर का वैल्यू कितना है 21, ये सारे चीज़ आ जाएगा। तो इसका आयतन निकालना है, तो शंकु का आयतन आपको ज्ञात करना है, शंकु का आयतन आपको ज्ञात करना है। तो शंकु का आयतन वॉल्यूम ऑफ कोण आपको निकालना है, वॉल्यूम ऑफ कोण निकालेंगे तो one by three pi R square H इसका फार्मूला होता है। तो वन बाई थ्री पाई का वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर बोलने से इक्कीस यहाँ पर त्रिज्या है तो इक्कीस गुणित इक्कीस आ जाएगा और एच यहाँ पर कितना है अट्ठाईस, तो तीन तीन सत्ते इक्कीस, सात सात से कट गया, यानी क्या क्या बचा आपका, बचा बाईस और बचा इक्कीस और बचा अट्ठाईस। सबको आप गुणा करते जाएंगे, बाईस गुणित इक्कीस और गुणित अट्ठाईस करते जाएंगे तो बारह हज़ार नौ सौ छत्तीस मिलेगा। आप गुणा करके देख लीजिए, बारह हज़ार नौ सौ छत्तीस सेंटीमीटर क्यूब इसका आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, यदि एक शंकु और एक बेलन का आधार की त्रिज्या समान हो तो और उसकी आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। यानी यदि इसका ऊंचाई बराबर हो, यदि एक शंकु का ऊंचाई, यहाँ पर ऊंचाई वर्ड जोड़ दीजिए, ऊंचाई, if radius of the base of the cone and height of a cylinder are same, find the ratio of their volumes. तो देखिए ऊंचाई बराबर है, यानी H one H is equal to H है। अगर बेलन का ऊंचाई और कोन का ऊंचाई बराबर है। दूसरा ये मान लीजिए कोण है और ये सिलेंडर है, बेलन है, और त्रिज्या इसमें स्मॉल are है, इसमें कैपिटल आर है, दोनों क्या है, इक्वल है। मतलब यहाँ से यहाँ तक देखिए त्रिज्या बराबर है, ऊंचाई भी बराबर है। ये एच है और ये आर है, ये कैपिटल एच है, ये कैपिटल आर है, दोनों क्या है, बराबर है। तो दोनों का अनुपात ज्ञात करना है, तो वॉल्यूम ऑफ कोन यानी अपॉन वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, यानी शंकु का आयतन, शंकु का आयतन बटे बेलन का आयतन, बेलन का आयतन। तो दोनों का आयतन का अनुपात ज्ञात करना है। तो मान लीजिए ये V one upon V two है, is equal to one by three pi R square small h upon pi R square H. Pi pi cancel हो गया, क्योंकि स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल है और स्मॉल एच कैपिटल एच के इक्वल है। तो V one upon V two is equal to one by three, ये हो जाएगा आर स्क्वायर एच अपॉन क्या हो जाएगा R square H, H H cut गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, यानी V one upon V two is equal to one by three. यही इसका आंसर है। यानी दोनों का आयतन का जो अनुपात होगी एक अनुपात तीन होगी।
चलिए चैप्टर को एक बार फिर से देख लेते हैं कि हमने क्या-क्या देखा, अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा। तो शंकु का आयतन पढ़ा, शंकु का वक्र पृष्ठ के बारे में जाना, आयतन, वक्र पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल और उसका सूत्र, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, आयतन का सूत्र, उसकी तिर्यक ऊंचाई का सूत्र, तिर्यक ऊंचाई का सूत्र एल बराबर R S under root R square plus H square. फिर हमने देखा कितने पृष्ठ होता है वो उसके बारे में जाना। अब साथ में पहला जो क्वेश्चन है उसमें हम आ, उसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालेंगे पाई आर एल से, और 220 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर आ रहा है। आर का वैल्यू यहाँ पर सात है और ऊंचाई दस था। दूसरा क्या है, वक्र पृष्ठ दिया है तो वक्र पृष्ठ से आप एल निकालेंगे, वक्र पृष्ठ से एल निकल जाएगा और फिर आप एच निकाल सकते हैं। फिर अगला प्रश्न में क्या था, टोटल सरफेस एरिया निकालना है तो pi R R plus L का सूत्र लगाएँगे और इसका मान ज्ञात करेंगे। अगला प्रश्न में था कि त्रिज्या दिया था, ऊंचाई दिया था, उसकी तिर्यक ऊंचाई कितना होगा, तिर्यक ऊंचाई निकालेंगे और तिर्यक ऊंचाई निकालने के लिए एक टोपी बनाने के लिए उसके वक्र पृष्ठ के बराबर क्षेत्रफल का कपड़ा लगेगा और 10 टोपी बनाने के लिए 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना क्षेत्रफल का कपड़ा या शीट लगेगा। ठीक है। फिर जो कैनवास का तिरपाल बनाने के लिए जो है एच और आर दिया है, एल निकाल लेंगे, तेरह मीटर आ जाएगा। जब ये तंबू में लगने वाला जो तिरपाल है पाई आर एल से उसका वक्र पृष्ठ निकालेंगे और तिरपाल का जो लागत है दर और क्षेत्रफल का गुना करेंगे, दोनों का गुना करने से चौंतीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये आपका मिल जाएगा। प्रश्न नंबर छः में क्या था कि ऊंचाई दिया था और आधार का क्षेत्रफल दिया है, आयतन ज्ञात करना है, एक बटे तीन आधार का क्षेत्रफल गुणित ऊंचाई करना है, तो एक बटे तीन जो है तीन और पंद्रह कट जाएगा, पाँच, पाँच और तीन सौ पंद्रह सौ इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न में क्या था, व्यास दिया था, त्रिज्या निकालेंगे पाँच सेंटीमीटर, आयतन one by three pi R square H से आप निकालेंगे एच, एच को रखेंगे, बाकी सबको पक्षांतर कर देंगे और इस प्रकार इसका जो वैल्यू आ जाएगा इक्कीस सेंटीमीटर मिल जाएगा। प्रश्न क्रमांक आठ में क्या था, उसके ऊंचाई दिया था, हाइट दिया था, सरकमफ्रेंस दिया था, सरकमफ्रेंस से आप रेडियस निकालेंगे और कप में कितना मैक्सिमम वाटर आएगा ये उसके वॉल्यूम के अकॉर्डिंग होगा, तो वॉल्यूम जो है one by three pi R square H है, तो one by three pi R square H निकालेंगे तो सत सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर क्यूब इसका आंसर आ जाता है।
अगला प्रश्न में क्या था, आप किससे क्या बना रहे हैं, एक सिलेंडर से आप आ, कोन बना रहे हैं, तो जो सिलेंडर का टोटल वॉल्यूम को एक कोन का वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ कोण आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे तो आपका 1750 कोण आपका मिल जाएगा। जब इस एक राइट एंगल ट्रायंगल को हम घुमाते हैं, एक समकोण त्रिभुज को घुमाते हैं, तो एक कोण आकृति बनता है, जो उसका लंब है वही उसका ऊंचाई हो जाता है, और जो कर्ण है वो तिर्यक ऊंचाई हो जाता है, और जो आधार है वो उसका आधार की त्रिज्या बन जाता है। और इससे आप फिर उस कोण का या उस शंकु का आयतन आप ज्ञात कर सकते हैं one by three pi r square h से। अगर एक समान ऊंचाई और समान आधार की त्रिज्या से एक बेलन बनाएंगे और एक शंकु बनाएंगे तो दोनों के आयतन का जो अनुपात होगा एक अनुपात तीन होगा, क्योंकि आधार की त्रिज्या स्मॉल आर और कैपिटल आर बराबर है, स्मॉल एच और कैपिटल एच बराबर है, तो V one by V two जो हो जाएगा वन बाई थ्री बच जाएगा। ठीक, तो मेरे ख्याल से ये चैप्टर का पूरा प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी प्रश्न समझ में नहीं आया हो तो आप मेरे personal number nine four seven nine one five two one three seven में व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। Thank you, thank you very much.